आप लोग खुद ही देख सकते हैं कि ये दिखने में कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं और इससे कई ज़्यादा खाने में टेस्टी और बनाने में बहुत ज़्यादा सिंपल। तो सबसे पहले हमने एक बाउल में दो कप पानी लिया है, उसमें एक चम्मच नमक डालकर अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेना है। अच्छी तरह से नमक घुल जाए, इसको एक साइड में रख देना है। अब हमने लगभग 500 ग्राम मीडियम साइज़ के आलू को अच्छे से छील कर धो लिया है। अब ये हम थोड़ा सा ऊपर से इसको हटा देंगे, एक साइड से चिप्स जैसा हम इसको निकाल देंगे। अब हमने नॉर्मल जो घर में यूज़ होती है चम्मच उनको लिया है और जिस तरफ़ से आलू को काटा था उसको नीचे की साइड रखेंगे और इस तरह से चम्मच को बराबर रखते हुए आलू को हम कट करेंगे। इससे चम्मच रखने से क्या होगा कि आलू की कटिंग नीचे तक नहीं होगी, हमें जैसा चाहिए वैसी ही इसकी कटिंग होगी। और ये देखिए कितने आसानी से आलू हमारे अच्छे से कट गए हैं। अच्छे से बचाकर काटे ताकि नाखून और उंगली ना कटें। फिर इसको घुमाकर इस साइड से भी इसी तरह से काट लें और ये देखिए एकदम बढ़िया सा हमारा आलू कट रहा है बहुत अच्छे से और नीचे तक ये बिल्कुल भी नहीं कटेगा, जैसा हमें चाहिए वैसा ही आलू कट कर रेडी हो गया है। और ये देखिए पूरा आलू इस तरह से अच्छे से कट गया है, अंदर तक पूरा कटा है पर और ये देखिए कितने अच्छे से आलू हमारा कट कर तैयार हुआ है, बढ़िया से कट गया है जैसे हमें चाहिए। अब जो हमने पानी में नमक डालकर रखा था उसमें ये हम आलू डाल देंगे। सेम इसी तरह से हमें सारे आलू को काट लेना है और ये देखिए काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं देखने में। अब सारे आलू कट कर रेडी हो गए हैं तो हमने एक फिर से बाउल लिया है, उसमें एक कटोरी मैदा लिया है, नॉर्मल मैदा होती है वही मैदा है। अब इसमें हम या तो आप कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल कर लें या फिर खाली मैदा का भी इस्तेमाल कर लें या फिर चावल के आटे का यूज़ कर लें। तो हमने चार चम्मच चावल का आटा यूज़ किया है, अगर कॉर्नफ्लोर है तो आप वो भी डाल सकते हैं। अब उसमें नमक डाल देंगे एक चम्मच, आधा चम्मच चाट मसाला, इसके बाद में एक चम्मच भरकर देगी मिर्च पाउडर, इससे कलर काफ़ी अच्छा आएगा और आधा चम्मच नॉर्मल लाल मिर्च लिया है। अब इसमें थोड़ा सा बिल्कुल हल्दी पाउडर डालेंगे। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमारा एक पाउडर बनकर रेडी हो गया है। सारे मसालों को अच्छी तरह से मैदे में मिक्स कर लेंगे। इससे क्या होगा, जो हमारा नाश्ता बनेगा, रेसिपी बनेगी, ये बहुत ज़्यादा क्रंची और करारी बनेगी। और ये देखिए हमारी मैदा में सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब चलिए नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। अब जो हमने आलू को अच्छे से काट कर रखा था, अब इनको एक कॉटन का रुमाल ले लेंगे या सूती कोई कपड़ा ले लेंगे, इसको इस तरह से पोंछेंगे ताकि जो आलू में पानी है वो सारा ख़त्म हो जाए और आलू हमारे अच्छे से पोंछ जाए। इस तरह से इनको हल्का सा अच्छे तरह से पोंछ लेंगे, इसका पानी ख़त्म कर लेंगे। और ये देखिए जो हमने पाउडर बनाकर रखा था, अब इसमें हम आलू के अंदर इसको डालेंगे अच्छी तरह से।
इससे हमें अच्छी तरह से आलू को कोट करना है और इस तरह से ऐसे खोल खोल कर अच्छी तरह से अंदर तक ये सारी जो मैदा और मसाले हैं अंदर तक आलू के अच्छे से पहुँच जाएँ। साइड थोड़ी सी रह जाती है तो साइडों में इस तरह से खोलते हुए इनको अच्छे से इसको डालेंगे। पूरे में अच्छे से इसको कोट करना है ताकि जहाँ पे ये अच्छे से कोट नहीं होगा ना, वहाँ पे ये क्रंची और करारा नहीं बनेगा। तो हमें अच्छी तरह से इसको पूरे में अच्छे से कोट करना है। और ये देखिए जैसे मैं कर रही हूँ ना, सेम इसी तरह से कोट करना है। ये देखिए काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है, जो एक्स्ट्रा मैदा हो वो निकाल देंगे। अब सारे हम इसी तरह से बनाकर रख लेंगे और ये देखिए काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं देखने में। अब इनको फ्राई करने के लिए कढ़ाई या पैन में आपको ऑयल अच्छे से गर्म कर लेना है। लो टू मीडियम फ्लेम पे कर दे, पहले हाई फ्लेम पे गर्म कर लें, फिर उसके बाद में लो टू मीडियम फ्लेम पे रख दें और इसको अच्छे से डालकर हमें फ्राई करना है। और ये देखिए काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है देखने में। और एक बात, कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा ही लें तभी ये अच्छे से फ्राई होंगे। और ये देखिए अब इसके ऊपर से जो खाली जगह है उसमें हम इस तरह से चम्मच से तेल को डाल देंगे ताकि ये अंदर तक अच्छे से फ्राई होंगे। और थोड़ा-थोड़ा तेल इसके ऊपर चारों के ऊपर हमें डालना है और आपकी कढ़ाई में जितनी जगह हो आप उतने इनको एक साथ फ्राई कर सकते हैं। और ये देखिए अब एक तरफ से ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब इनको मैं कलछी की सहायता से इस तरह से पलट देंगे। उलट पलट करते हुए भी इनको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए कितना अच्छा सा कलर भी आ रहा है और दिखने में भी काफ़ी सुंदर लग रहे हैं। और ये खाने में भी बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और करारे बनते हैं। बड़े से लेकर बच्चों तक सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं और दिखने में इतने ज़्यादा अट्रैक्टिव होते हैं कि जो भी देखेगा वो सबसे पहले यही पूछेगा कि इनको बनाया कैसे है। इतने ज़्यादा जो चीज़ दिखने में सुंदर लग रही हो तो खाने का मन अपने आप से ही हो जाता है। और इनको उलट पलट कर अच्छी तरह से हमें फ्राई करना है और ये बहुत अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। ये देखिए अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, अच्छा सा कलर आ चुका है। बस हमें यही कलर चाहिए और आलू भी पूरी तरह से पक चुके हैं। ऐसा नहीं है कि आलू कच्चे रह जाएँगे, जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएँगे तो आलू भी पूरी तरह से पक जाएँगे। अब इनको हम ऐसे निकाल लेंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो निकल जाएगा। और ये देखिए अपनी प्लेटिंग कितनी सुंदर लग रही है ना, देखने ही मन कर रहा है खाने का, इतने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। मुझे तो देख के ही इतने प्यारे लग रहे हैं, ऐसा लग रहा था इनको खाए नहीं बस ऐसे ही रख दें। और ये देखिए काफ़ी ज़्यादा सुंदर और अट्रैक्टिव है। इनको सॉस के साथ, चटनी के साथ, जिस तरह से भी आप सर्व करना चाहें सर्व कर सकते हैं। recipe पसंद आए तो like, share and subscribe. Thank you.